आज की वीडियो होने वाली है top five best round dial smart watches under 3000 पे। Hey everyone, hope you are doing well. My name is Arshad, welcome back to my YouTube channel. तो यार ये काफी ज्यादा स्पेशल वीडियो है क्योंकि मैं जब भी राउंड डायल वाली स्मार्ट वॉचेस की वीडियो बनाता हूँ काफी अच्छा रिस्पॉन्स आता है और आप लोगों की काफी ज्यादा डिमांड रहती है राउंड डायल वाली स्मार्ट वॉचेस को लेकर। अभी यहाँ पे आप लोगों को पता है सेल्स भी चल रही है, चाहे वो अमेज़न हो या फ्लिपकार्ट हो, हर जगह आपको सेल देखने को मिलेगी, तो वहाँ पे अच्छा खासा डिस्काउंट भी मिल जाएगा। मैं सारी स्मार्ट वॉचेस ऑलरेडी यूज खुद कर चुका हूँ तभी ये वीडियो बना रहा हूँ। वैसे क्या क्या चीज़ें मैंने कंसिडर करी है वो आप लोगों को बता देता हूँ, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पे सबसे पहले ऑब्वियस सी बात है राउंड डायल तो रखा ही है मैंने। इसके अलावा यहाँ पे आप लोगों को एमोलेड डिस्प्ले मिल जानी है, in app GPS, Bluetooth calling, UI काफ़ी बढ़िया मिलेगी। इसके अलावा आप लोगों को यहाँ पे बहुत ही बढ़िया बिल्ड एंड डिज़ाइन देखने को मिलने वाला है। और यार accuracy की बात करूँ तो उसमें भी कोई दिक्कत आपको नहीं मिलेगी। चलते हैं फटाफट फिफ्थ नंबर से करते हैं start. Fifth number smart watch पे आने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा यार चैनल पर नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को भी कभी लाइक करो, बाद में आप लोग भूल जाते हो। फिफ्थ नंबर पे जो स्मार्ट वॉच है यार ये एक रग्ड लुक वाली स्मार्ट वॉच है जो कि राउंड डायल में ही आती है और बहुत ही ज़बरदस्त इसका डिजाइन लगता है मुझे। इस स्मार्ट वॉच का नाम है Pebble Quest. यहाँ पे आप लोगों को 1.43 इंच की एमोलेड ऑलवेज ऑन डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। इसके अलावा दो एओडी के वॉच फेसेस मिलेंगे जो कि काफ़ी बढ़िया क्लियरिटी के साथ आती है। साथ ही साथ 600 निट्स की पीक ब्राइटनेस दी गई है। एक आउटडोर स्मार्ट वॉच है इसलिए यहाँ पे पीक ब्राइटनेस भी अच्छी दी गई है, जिसकी वजह से आप लोगों को इंडोर आउटडोर विजिबिलिटी को लेकर कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। मैंने खुद इसको पर्सनली यूज़ कर रखा है। साथ ही साथ यहाँ पे कस्टम वॉच फेस भी लगा सकते हो और क्वालिटी बहुत ही ज़बरदस्त निकल कर आती है, अभी आप लोग देख सकते हो। बिल्ड एंड डिज़ाइन की बात करूँ तो मेटेलिक फ्रेम का यूज़ किया गया है, ऊपर की साइड थोड़ा बहुत प्लास्टिक देखने को मिल जाता है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग प्लास्टिक कहूँगा मैं इसको। बैक साइड में भी यहाँ पे प्लास्टिक का ही यूज़ किया गया है। ट्वेंटी टू एम एम का स्ट्रैप है, स्ट्रैप की क्वालिटी ज़बरदस्त निकल कर आती है। एक वर्किंग क्राउन मिल जाता है, एक बटन मिलता है स्पोर्ट्स मोड के लिए। Overall build and design personally मुझे बहुत प्यारा लगा, इसका हाथ में पहनने के बाद जबरदस्त लुक निकल कर आता है। वहीं बात करूँ इस स्मार्ट वॉच की की हाईलाइट्स के बारे में तो यार देखो वही आप लोगों को ब्लूटूथ कॉलिंग, वॉइस असिस्टेंट जैसे अच्छे फीचर्स मिल जाएंगे, सारे हेल्थ ट्रैकर्स मिलते हैं, सारे बेसिक फीचर्स मिल जाने हैं। इसके अलावा आप लोगों को यहाँ पे कैलकुलेटर और गेम्स जैसे तगड़े फीचर्स भी दिए गए हैं। साथ ही साथ हंड्रेड प्लस स्पोर्ट्स मोड और I P sixty eight की वाटर रेजिस्टेंट रेटिंग मिल जाती है, मतलब कि हल्की फुल्की बारिश वगैरह में यूज़ कर सकते हो, बट हाँ स्विमिंग नहीं कर पाओगे। एट डेज बैटरी बैकअप के साथ आती है ये स्मार्ट वॉच। ब्लूटूथ कॉलिंग और एओडी के साथ दो से तीन दिन का ही बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। जब ये लॉन्च हुई थी तब इसका प्राइस पैंतीस सौ रुपये समथिंग था, बट इस टाइम आप लोगों को सिर्फ ट्वेंटी फोर हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएगी। जल्दी ले लेना, बाद में पता लग रहा ऑफर वॉफर खत्म हो गया तो शायद ज़्यादा महंगी मिले, बट अंडर थ्री थाउजेंड ये one of the best smart watch है। आप लोग छब्बीस सत्ताईस सौ में भी इसको ले सकते हो। नेक्स्ट स्मार्ट वॉच आती है यहाँ पे उन लोगों के लिए जिनको काफ़ी ज़्यादा लग्जरी टाइप की स्मार्ट वॉचेस पसंद है, मतलब कि रोलेक्स वोलेक्स वाली फीलिंग लेना चाहते हैं बट बजट कम है। Don't worry यार, आपका भाई आया बता के जाएगा। अंडर थ्री थाउजेंड एक लग्जरी स्मार्ट वॉच ये आती है Fire Boltt की तरफ से ब्लिजर्ड अल्ट्रा। जी हाँ, वन पॉइंट टू एट इंच की यहाँ पे काफ़ी बढ़िया डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी। 500 निट्स की पीक ब्राइटनेस है, इंडोर आउटडोर यहाँ पे भी विजिबिलिटी को लेकर आप लोग कोई इशू फेस नहीं करने वाले हो। साथ ही साथ यहाँ पे कस्टम वॉच फेस का भी ऑप्शन मिल जाता है और इसकी क्वालिटी भी ज़बरदस्त निकल कर आती है। अब एमोलेड जैसा एक्सपेक्ट मत करना है, क्योंकि आप लोगों को पता है इस प्राइस रेंज में इतनी लग्जरी डिज़ाइन के साथ साथ एमोलेड देना बहुत मुश्किल होता है। साथ ही साथ बिल्ड एंड डिज़ाइन की बात करूँ तो यहीं पे ये स्मार्ट वॉच जो है बहुत आगे निकल जाती है बाकी सारी स्मार्ट वॉचेस से। राउंड डायल में आप लोगों को मेटेलिक फ्रेम के साथ ज़बरदस्त क्वालिटी देखने को मिलती है। साथ ही साथ सामने की तरफ आपको कुछ डायमंड्स देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ आप लोगों को फ्रंट पे स्टोन्स देखने को मिलते हैं जो ओवरऑल स्मार्ट वॉच के लुक को काफी ज्यादा एनहेंस कर देता है। 22 mm का स्टेनलेस स्टील का स्ट्रैप है। इसके अलावा यहाँ पे आप लोगों को वही ब्लूटूथ कॉलिंग, वॉइस असिस्टेंट जैसे अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं। सारे अल्ट्रा का सारे बेसिक फीचर्स मिल जाने हैं। साथ ही साथ 100 प्लस स्पोर्ट्स मोड, IP67 की वाटर रेजिस्टेंट रेटिंग और 7 डेज का बैटरी बैकअप देखने को मिलता है। इसका प्राइस भी यार चार पाँच हज़ार रुपये था जब लॉन्च हुई थी, बट अभी आप लोगों को ये पच्चीस सौ रुपये के आसपास मिल जाएगी, तो ले सकते हो। वैसे अंडर 3000 ये स्मार्ट वॉच भी वैल्यू फॉर मनी है, ऑफर के बाद भी ले सकते हो। थर्ड नंबर पे जो स्मार्ट वॉच आती है ये आती है नॉइज़ की तरफ से, NoiseFit Halo। यहाँ पे आप लोगों को 1.43 इंच की एमोलेड ऑलवेज ऑन डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। साथ ही साथ 600 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिलेगी। इंडोर आउटडोर विजिबिलिटी को लेकर कोई इशू फेस नहीं करने वाले हो। दो एओडी के वॉच फेसेस मिल जाते हैं, एक मिलता है एनालॉग, दूसरा मिलता है डिजिटल। इसके मेन वॉच फेस को भी आप एज अ एओडी यूज़ कर सकते हो। साथ ही साथ इस स्मार्ट वॉच में भी हमेशा की तरह कस्टम वॉच फेस का सपोर्ट मिल जाता है और काफ़ी नेचुरल कलर प्रोवाइड करती है ये स्मार्ट वॉच। इसके अलावा बिल्ड एंड डिज़ाइन की बात करूँ तो मेटेलिक फ्रेम देखने को मिल जाना है। बिल्ड एंड डिज़ाइन की बात करूँ तो मेटेलिक फ्रेम देखने को मिलता है और जिंक अलॉय का यहाँ पे यूज़ किया है जो कि काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना देती है इस स्मार्ट वॉच को। बैक साइड में ग्लास फिनिश का यूज़ किया गया है। ट्वेंटी टू एम एम का स्ट्रैप है। स्ट्रैप की क्वालिटी यहाँ पे भी डिसेंट कहूँगा। बाकी और भी बहुत सारे स्ट्रैप्स आते हैं इसके, तो आप लोग चेकआउट कर सकते हो। बात की जाए की हाईलाइट्स की तो ब्लूटूथ कॉलिंग और क्विक रिप्लाई जैसे अच्छे फीचर्स तो मिलते ही हैं। साथ ही साथ नॉइज़ के सारे हेल्थ ट्रैकर्स मिल जाएंगे, सारे बेसिक फीचर्स मिल जाने हैं जो कि camera control, music control, weather forecast. इसके अलावा इस स्मार्ट वॉच में भी आप लोगों को 100 प्लस स्पोर्ट्स मोड, IP68 की वाटर रेजिस्टेंट रेटिंग और कैलकुलेटर जैसे यूजफुल फीचर्स दिए गए हैं। बैटरी बैकअप की बात करूँ तो 6 से 7 दिन का बैटरी बैकअप ये स्मार्ट वॉच भी प्रोवाइड कर देगी। कॉलिंग के साथ 2 से 3 दिन का ही बैटरी बैकअप देखने को मिलता है। तो ये भी अच्छी स्मार्ट वॉच है, ये भी आप लोगों को 2500 से 3000 रुपए के बीच में मिल जाएगी और वैल्यू फॉर मनी है यार, कभी भी ले सकते हो। यहाँ पे जो सेकंड स्मार्ट वॉच है ये आती है Amazfit की तरफ से पॉप थ्री आर. जी हाँ, ये भी राउंड डायल में ज़बरदस्त स्मार्ट वॉच है। 1.43 इंच की एमोलेड ऑलवेज ऑन डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। दो वेरिएंट्स आते हैं इसके, एक मेटल स्ट्रैप वाला और एक सिलिकॉन वाला। सिलिकॉन वाला आप लोगों को अंडर 3000 देखने को मिल जाएगा। मेटल स्ट्रैप जो है वो चार हज़ार रुपये के आसपास का देखने को मिलेगा। मैं मना करूंगा यार मेटल स्ट्रैप मत लेना, आफ्टर मार्केट आप लोग मेटल स्ट्रैप ले सकते हो, दो सौ तीन सौ रुपये का मिल जाता है, तो इतनी टेंशन मत लेना कि एक हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पे कर दो। बाकी यहाँ पे आप लोगों को 1.43 इंच की एमोलेड ऑलवेज ऑन डिस्प्ले, दो एओडी के वॉच फेसेस, 600 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है, कस्टम वॉच फेस का भी ऑप्शन मिल जाता है, ज़बरदस्त build quality के साथ आती है, 22 mm का स्ट्रैप है। इसके अलावा बैक साइड में ग्लास फिनिश का यूज़ किया गया है। ओवरऑल बिल्ड एंड डिज़ाइन में भी ये कहीं से कहीं तक मार नहीं खाती है। बाकी की हाईलाइट्स की बात की जाए तो again Bluetooth calling, voice assistant जैसे अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं, सारे हेल्थ ट्रैकर, सारे बेसिक फीचर्स, IP68 की वाटर रेजिस्टेंट रेटिंग, साथ ही साथ 100 प्लस स्पोर्ट्स मोड और यहाँ पे 7 डेज का बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। ये भी एक अच्छी स्मार्ट वॉच है, अमेज़फिट के फैन हो तो डेफिनेटली इसको भी चेकआउट कर सकते हो। इसका प्राइस अट्ठाईस सौ निन्यानवे इस टाइम फ्लिपकार्ट पे, तो इसको देख लेना। नंबर वन स्मार्ट वॉच को बताने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लो यार, वीडियो को अभी कभी लाइक करो, बाद में आप लोग भूल जाते हो। तो नंबर वन पे जो स्मार्ट वॉच है ये आती है Fire Boltt की तरफ से लेगेसी। जी हाँ, काफ़ी टाइम पहले ये स्मार्ट वॉच लॉन्च हुई थी, चार पाँच हज़ार रुपये इसका प्राइस था उस टाइम पे, बट काफ़ी ज़्यादा value for money product है ये, इसीलिए इसको नंबर वन पे रखा है, क्योंकि यहाँ पे प्रीमियम डिज़ाइन प्रोवाइड कर रही है और साथ ही साथ एक्यूरेट फीचर्स भी यहाँ पे देखने को मिलता है। इस स्मार्ट वॉच में भी आप लोगों को 1.43 इंच की एमोलेड ऑलवेज ऑन डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी, दो एओडी के वॉच फेसेस मिल जाते हैं, 600 निट्स की पीक ब्राइटनेस दी गई है, इंडोर आउटडोर विजिबिलिटी को लेकर कोई इशू फेस नहीं करने वाले हो। साथ ही साथ यहाँ पे आप लोग कस्टम वॉच फेस लगा सकते हो। क्लियरिटी जो है इसकी बहुत ही ज़बरदस्त है यार, बहुत ही ज़्यादा पंची कलर प्रोवाइड करती है। इसके अलावा इस स्मार्ट वॉच की बिल्ड एंड डिजाइन की बात करूँ तो सर्कुलर डायल में स्मार्ट वॉच देखने को मिल जाएगी। एक मिल जाता है वर्किंग क्रॉन, एक मिलता है स्पोर्ट्स मोड का बटन। बाकी बैक साइड में ग्लास फिनिश का यूज़ किया गया है। यहाँ पे आप लोग को स्टेनलेस स्टील का फ्रेम देखने को मिलता है जो कि बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम बना देती है इस स्मार्ट वॉच को। 22 mm का यहाँ पे मेटेलिक स्ट्रैप भी दिया गया है, लेदर वाला स्ट्रैप भी आता है, कोई सा भी ले सकते हो, आपकी पसंद है वो। बाकी यहाँ पे क्वालिटी में कोई कॉम्प्रोमाइज़ देखने को नहीं मिलेगी। इसके अलावा यहाँ पे फीचर्स की बात की जाए तो again Bluetooth calling, voice assistant जैसे अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं, सारे हेल्थ ट्रैकर, सारे बेसिक फीचर्स भी मिलेंगे, वर्ल्ड क्लॉक और साथ ही साथ बीपी मॉनिटर जैसे तगड़े फीचर्स भी दिए गए हैं। यहीं इसके फीचर्स खत्म नहीं होता यार, आप लोगों को इस स्मार्ट वॉच में स्टॉक मार्केट का अपडेट भी देखने को मिल जाता है। इसके अलावा IP68 की वाटर रेजिस्टेंट रेटिंग मिल जाती है, 100 प्लस स्पोर्ट्स मोड देख रहा हूँ, मतलब भर भर के फीचर्स दिए गए हैं और जो इसका लुक है ना वो सबसे प्यारा है जितनी भी स्मार्ट वॉचेस मैंने अभी तक बताई है उनमें। बाकी यार अगर आप लोग ये भी लेना चाहते हो तो अट्ठाईस सौ रुपये में ये अवेलेबल है फ्लिपकार्ट पे, तो डेफिनेटली ले सकते हो, वर्थ बाइंग है। आते हैं अभी ऑर्डरों पे, तो देखो यार जितनी भी स्मार्ट वॉचेस बताई है ना मैंने, ये राउंड डायल वाली स्पेशली आप लोगों की डिमांड पे ही बनाता हूँ मैं राउंड डायल की, क्योंकि काफ़ी लोग जो है राउंड Dial smartwatch को पसंद करते हैं और मुझे भी पर्सनली राउंड डायल काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है स्मार्ट वॉचेज। बट यही है ना, राउंड डायल आती तो बहुत सारी स्मार्ट वॉचेज हैं, बट बहुत ही कम ऐसी होती है जो एक्यूरेट भी हो, डिस्प्ले भी अच्छी हो, build quality भी अच्छी हो, यूआई भी आपको अच्छी देखने को मिले। ये चीज़ बहुत ही कम स्मार्ट वॉचेज़ में देखने को मिलता है। तो मैंने अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग यहाँ पे पांच स्मार्ट वॉचेज़ आप लोगों के सामने रखी। कोई भी कंपनी की तरफ से स्पॉन्सर वीडियो नहीं होती है ऐसी वाली, जितनी भी टॉप फाइव वगैरह होती है। तो ये बस आप लोगों के प्यार है जिसकी वजह से हम बनाते हैं ऐसी वीडियो, तो अपना प्यार भी दिखाना इस वीडियो पे। बाकी अगर आप लोग किसी भी स्मार्ट वॉच में इंटरेस्टेड हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके चेकआउट करना मत भूलना। डिटेल रिव्यू वीडियो किसी भी वॉच का देखना चाहते हो वो भी आप लोगों को मेरे चैनल पर देखने को मिल जाएगा। तो बस यार यही थी आज की वीडियो, होप करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब तो करके जाना यार। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।